Hello friends and dear students, IUPAC nomenclature का जो हमारा सीरीज चल रहा था उसके आखिरी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैंने पिछले वीडियो को भी आखिरी कहा था, लेकिन मुझे लगा कि एक चीज़ और आपको देनी चाहिए। कभी कई बार ऐसा प्रश्न भी आता है जहाँ पर आपको IUPAC Names जो हैं वो क्वेश्चंस में प्रोवाइड कर दिए जाते हैं और आपसे उस कंपाउंड का स्ट्रक्चरल फार्मूला या स्ट्रक्चर पूछा जाता है। तो ये उल्टा हो गया। अभी तक हमें स्ट्रक्चर्स मिलते थे और हमें नाम लिखने होते थे, जनरली ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि IUPAC name से स्ट्रक्चर पूछ लिया जाता है। तो इन प्रश्नों का उत्तर हम कैसे दें, या अगर हमारे पास IUPAC nomenclature हो हम उसको स्ट्रक्चर में किस प्रकार से बदलें, और ये हमारी उस धारणा को, उस बात को भी आ, क्या नाम है, पूरी तरीके से प्रूफ होगा कि जब हमने आपसे स्टार्टिंग वीडियोस में कहा था कि IUPAC Names जो होते हैं वो स्ट्रक्चर्स पे बेस होते हैं, तो इसलिए अगर हमें उनके नेम, नाम मालूम हो तो हम उनके स्ट्रक्चर्स को भी बना सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले आपको पूरे आपके IUPAC nomenclature के मेरे जितने भी वीडियोस थे पहले, उन सबको आप जरूर देखिए ताकि आप नाम लिखने में मास्टर हो जाइए। उसके बाद आप नाम से स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। तो कुछ स्टेप्स हैं, कुछ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है जिसको अगर हम लोग फॉलो करें तो हम किसी भी IUPAC name से उसका स्ट्रक्चर फार्मूला बना सकते हैं। आइए शुरू करता हूँ मैं। स्टेप नंबर वन है, जब भी आपको कोई भी नाम मिले तो आप जो जो आपकी सबसे लंबी चेन हम लोग पहले बनाते थे उसी हिसाब से यहाँ पे कार्बन चेन स्केलेटन नाम से हमको ढूंढना है और उसकी नंबरिंग करनी है। हम नंबरिंग किधर से भी कर सकते हैं क्योंकि अभी हमें कुछ इसमें प्रॉब्लम नहीं है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम, एग्जाम्पल लें तो शायद आपको ज़्यादा समझ में आए। जैसे नाम है three amino five methyl hexanoic acid. तो जो ये पेरेंट नेम होता है, हम लोग जब पढ़ रहे थे तो हमने कहा था पेरेंट नेम में ही हमें लंबी वाली चेन, जो हमारी लॉन्गेस्ट चेन होती है, कार्बन चेन होती है, स्केलेटन जो होता है, वो हमें पता चलता है। तो हेक्सेनोइक एसिड ये यहाँ पे बता रहा है कि छः कार्बन की चेन है, हेक्स लिखा हुआ है मतलब छः कार्बन की चेन है। तो हमने छः कार्बन की चेन बना लेनी है और कहीं से भी हम इधर से चाहे इधर से किसी भी तरफ से भी इसको नंबर दे सकते हैं। तो हमने one two three four five six, छः कार्बन की चेन थी, छः कार्बनों को एक एक नंबर हमने यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया। नेक्स्ट स्टेप नंबर टू, अब जो आपके नाम के हिसाब से प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप आपको दिख रहा है पेरेंट नेम में, उसको आप पर्टिकुलर उस कार्बन पे लगाइए जिस कार्बन पे वो दिखाई दे रहा है। यहाँ पर नाम देखिएगा फिर से ध्यान से, it is hexanoic acid, this is the parent name hexanoic acid. Oic acid लिखा हुआ है यानी कि यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगा हुआ है और हमको मालूम है कि ये सबसे बड़ा ग्रुप होता है, इसीलिए नंबर वन कार्बन पे ही होगा, इसकी पोजीशन कभी भी हमको बताई नहीं जाती, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया। तो यहाँ पे है ओइक एसिड लिखा है यानी कि पहले वाले कार्बन पे C double bond O O H group यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप जो है वो लगा होगा। तो छह कार्बन की चेन हमने लिखनी है पहले स्टेप में, नंबरिंग हमने कर दी और पहले ही कार्बन पे, चाहे हम इधर लगाते चाहे इधर लगाते, अगर जिसको हमने पहला मानना है वो पहला ही हो जाता, तो हमने यहाँ पे नंबरिंग कर रखी थी, इसीलिए हमने इसको पहले नंबर पे ओइक एसिड के हिसाब से कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप यहाँ पर अटैच कर दिया। नाउ अब जो भी सब्स्टिट्यूएंट्स अलग लगे हुए हैं स्टेप नंबर थ्री में, उन सभी सब्स्टिट्यूएंट्स को उनके पर्टिकुलर नंबर पे, कार्बन नंबर पे आप अटैच करते चले जाइए। नाम था यहाँ पे three amino five methyl hexanoic acid, तो हेक्सानोइक एसिड का तो काम हमने कर लिया, बचा क्या, पांचवें नंबर पे मिथाइल दिखाई दे रहा है।
तीसरे नंबर पे अमीनो, तो थ्री अमीनो फाइव मिथाइल, जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, तीसरे नंबर पे अमीनो ग्रुप यानी कि एन एच टू ग्रुप लगाना है हमको, और पांचवें नंबर पे मिथाइल मतलब कि सी एच थ्री ग्रुप लगाना है, यानी मिथाइल ग्रुप यहाँ पे हमको लगा देना है। तो ये सिंपल है, यानी कि स्टेप नंबर तीन में जितने भी आपके सब्स्टिट्यूएंट्स हों उन सभी को एज पर द नेम, जो आपका नेम है उसमें जिस पोजीशन नंबर पे वो लगे हुए हैं वो पोजीशन नंबर पे लगा दीजिए। अब स्टेप नंबर चार सबसे आसान स्टेप, जो भी हमारे कार्बन्स हैं हम सबको मालूम है कि इनकी वैलेंसी कितनी होती है, फोर होती है, और ये चार बॉन्ड जो है इनको बनाने चाहिए। अगर हमें दिख रहा है एक एक बॉन्ड तो इन कार्बन्स ने अपने साथ बना लिया, और जिन जिन कार्बन्स पे आपको बॉन्ड की कमी दिख रही है, यानी चार बॉन्ड से कम जहां बॉन्ड दिख रहे हैं वहां पे चुपचाप हाइड्रोजन्स लगाते चले जाइए। जितने हाइड्रोजन्स की ज़रूरत हो उन सभी कार्बन्स को उतने हाइड्रोजन्स की सप्लाई दीजिए ताकि उनके चार बॉन्ड्स पूरे हो जाएं। तो आइए देखिए, इस कार्बन पे देखिए डबल बॉन्ड यहाँ पे ओ है और ओ एच, तो ये चार बॉन्ड पूरी बने हुए हैं, एक बॉन्ड ये भी है, तो चार बॉन्ड पूरा बनाए, इसको हमने कोई हाइड्रोजन नहीं देना। इसको देखिए दो, सिर्फ दो बॉन्ड बने हैं, दो हाइड्रोजन हमको लगाने हैं, तो हमने दो हाइड्रोजन लगा दीजिए इस पर, ठीक है, इसका काम हो गया। यहाँ पे देखिए तीन बॉन्ड बना रखे हैं, एक हाइड्रोजन की कमी है, एक, एक बॉन्ड की कमी है सॉरी, तो उसको हाइड्रोजन से पूरा करिए, यानी जितने बॉन्ड की कमी हो उसको हाइड्रोजन से पूरा करते चले जाइए। यहाँ पर भी दो लगे हुए हैं, यानी दो की जरूरत है, तो दो हाइड्रोजन हमने इसको भी दे दिए, ठीक है। और इसी तरीके से यहाँ पर देखा कि यहाँ पे तीन बॉन्ड बना रखा है, एक की कमी है तो एक हाइड्रोजन इसको और दे दिया। और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि सिर्फ एक बॉन्ड बना है, यानी कि यहाँ पर कितने चाहिए, तीन हाइड्रोजन इसको चाहिए। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं और फाइनल में आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं सी ओ ओ एच, ठीक है, ये सी एच टू यहाँ पे जो भी लगा है इसको इसी तरीके से लिखते हैं हम लोग, सी एच और यहाँ पे एन एच टू लगा हुआ है तीसरे कार्बन पे अमीनो ग्रुप, फिर से सी एच टू, ये सी एच टू हो गया, ये हमारा C H three C H था और लास्ट में सी एच थ्री। तो ये हमें छः कार्बन की चेन के हिसाब से जो हमारा कंपाउंड था उसका नाम बन गया दैट इज थ्री अमीनो। अब आप लोग नाम भी लिख सकते हैं चेक करने के लिए कि क्या है कि नहीं। देखिए जिस तरीके से आपको बताया था मैंने नाम लिखना, it is three amino five methyl hexanoic acid, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है किसी भी नाम को स्ट्रक्चर में चार स्टेप्स में बदल सकते हैं। आइए कुछ एक्सरसाइज करते हैं और इन सभी के नाम अगर आपने मुझसे पहले लिख लिए <laughs> सॉरी नाम लिखा हुआ स्ट्रक्चर आपने हमसे पहले लिख लिया तो प्रैक्टिस करते हैं, पहले कोशिश करते हैं, दोनों लोग मिलते हैं, आप भी लिखिए मैं भी लिखता हूँ, कॉपी पेन उठा लीजिए, शुरू कीजिए। तो जो पहला हमारा नाम है it is two chloro three three di ethyl five methyl octane. पहले रूल के हिसाब से या स्टेप नंबर वन के हिसाब से हमें जितने भी कार्बन का हमें फाइनल नेम दिखाई दे रहा है उतने कार्बन की हमको चेन बनानी है। तो चेन बनाते हैं, चलिए शुरू कर देते हैं। हम एक ही बार में बनाएंगे, आप चाहें तो हाइड्रोजन बाद में अलग अलग लगा सकते हैं, लेकिन मैं एक ही बार में बनाने की कोशिश करूंगा। दो ये हमारा तीसरा कार्बन, ठीक है, ये हमारा चौथा कार्बन, ये हमारा पांचवा कार्बन, फिर छठा कार्बन, ये हमारा सातवां कार्बन और ये हमारा आठवां कार्बन। ऑक्टेन के हिसाब से आठ कार्बन होने चाहिए, तो आठ कार्बन हमने ऑक्ट के हिसाब से आठ कार्बन यहाँ पे लगा लिए, ठीक है। नाउ अब हमें नंबरिंग करनी है, तो हम नंबरिंग कहीं से भी कर सकते हैं क्योंकि हम लोग फ्री हैं, तो हम इधर ही से कर ले रहे हैं। One two three four five six seven and eight carbon, यानी कि सब कुछ सही है। नाउ अब स्टेप नंबर टू के हिसाब से यहाँ पे पेरेंट नेम के हिसाब से नाम लिखना है। यहाँ पे ये एन लिखा हुआ है, कहने का मतलब ये तो एल एल्केन ही है, तो इसलिए कोई और स्पेशल ग्रुप लगाने की जरूरत हमको नहीं है। नाउ अब रूल नंबर थ्री के हिसाब से, स्टेप नंबर थ्री के हिसाब से सारे सब्स्टिट्यूएंट्स के नाम लिखने हैं। तो यहाँ पे कई सारे सब्स्टिट्यूएंट्स दिख रहे हैं, तो हम लोग एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले दूसरे नंबर पे सी एल, क्योंकि क्लोरो लिखा हुआ है तो टू क्लोरो हो गया। तीसरे नंबर पे डाई इथाइल है, यानी कि दो कार्बन की चेन लगानी है, यानी कि C H two C H three ethyl दोनों बार लगानी है, डाई है तो दो बार लगानी है, तो C H two C H three ऊपर नीचे दोनों तरफ, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद फिर दिख रहा है पांचवें नंबर पे मिथाइल, यानी कि इस कार्बन पे सी एच थ्री ग्रुप हमको यहाँ पे लगा देना है। तो ये हो गए सब्स्टिट्यूशन सारे के सारे लग गए। अब रूल नंबर चार या स्टेप नंबर चार के हिसाब से सभी कार्बन्स को जितने हाइड्रोजन्स की आवश्यकता उतना दे दीजिए। यहाँ पे एक बॉन्ड बना हुआ है, यानी कि यहाँ पर तीन हाइड्रोजन चाहिए, तो यहाँ पे सी एच थ्री हो गया। यहाँ पर देखिए तीन बॉन्ड बना है, सिर्फ एक चाहिए तो सी एच हो गया। यहाँ पे एक भी नहीं चाहिए क्योंकि ये चार के चार बॉन्ड पूरे हैं। यहाँ पे देखिए सी एच टू चाहिए इसको, यहाँ पे सी एच चाहिए, यहाँ पे सी एच टू चाहिए, यहाँ पे भी सी एच टू चाहिए और यहाँ पे सी एच थ्री होना चाहिए, यानी जो दो हाइड्रोजन यहाँ पे तीन हाइड्रोजन, जितने हाइड्रोजन की कमी थी हमने पूरा कर लिया। स्ट्रक्चर हमारे पास बना हुआ है और बिल्कुल सही बना हुआ है। आइए अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। ये जो एग्जाम्पल है इसमें हम लोग को नाम मिला हुआ है थ्री ऑक्सो पेंटेनल। पेंटेनल भी है, ऑक्सो भी लिखा। ऑक्सो मतलब कीटोन ग्रुप, एल मतलब एल्डिहाइड ग्रुप, ए एल है, ऑल नहीं है, ठीक है, ए एल लिखा हुआ है और यानी कि एल्डिहाइड। हमने अपनी जो सीरीज देखी थी प्रिंसिपल क्या नाम है ग्रुप में, वहाँ पे हमने देखा था कि एल को जो एल्डिहाइड होता है वो कीटोन से ऊपर आता है, तो इसीलिए यहाँ पे इसका नाम जो है एल्डिहाइड के हिसाब से है, ठीक है। फिर उसी हिसाब से चलते हैं। स्टेप नंबर वन के हिसाब से हम लोगों को यहाँ पर पेंटेनल लिखा है, यानी पेंट लिखा है, यानी पाँच कार्बन चाहिए, तो हमने यहाँ पे पाँच कार्बन जो है वो लगाना शुरू कर दिया अपना, ठीक है। पाँच कार्बन लगाइए फटाफट, तीन, और ये हो गया हमारा चार, और ये हो गया हमारा पाँच कार्बन, ठीक है। पांच कार्बन की चेन हमने बना ली। पांच कार्बन रफ में आप बना सकते हैं, बाद में फिर फेयर करके आप लिख सकते हो ताकि कोई काट पीट ना हो। तो ये पांच कार्बन की चेन हो गई स्टेप नंबर वन के हिसाब से, और इनकी नंबरिंग कर देते हैं, कहीं से भी कर दें हम लोग, इधर ही से कर ले रहे हैं, थ्री फोर एंड फाइव। और इसके बाद फिर हमने देखा पेंटेनल में अल लिखा हुआ है, और याद करिए कि जो हमारा एल्डिहाइड ग्रुप होता है वो उसी कार्बन से हमारी नंबरिंग जो है वो शुरू होती है। एल्डिहाइड ग्रुप क्या होता है, C double bond O H, C H O group ना, तो हम सी एच ओ भी लिख सकते थे यहाँ पे। तो ये सी एच ओ हो गया, तो नंबर वन कार्बन भी होगा, क्योंकि इसकी भी नंबरिंग हम लोग कभी नहीं बताते हैं, क्योंकि एल्डिहाइड जो होता है जब भी आएगा अगर उसके हिसाब से नाम लिखा जा रहा है तो वो नम पहले ही कार्बन पे होगा, ये हमने आपको पहले बताया था। तो ये पहले ही कार्बन पे हमने क्या लगा लिया यहाँ पे एल्डिहाइड। नाउ तीसरे नंबर पे ऑक्सो दिख रहा है, ऑक्सो मतलब कि कीटोन ग्रुप, कीटोन मतलब सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक, तो ये हो गया ऑक्सो। नाउ पहले और तीसरे, सॉरी पहले स्टेप के हिसाब से आपने चेन लिखी, सेकंड स्टेप के हिसाब से आपने उस पर जो हमारा प्रिंसिपल ग्रुप था वो लगाया, थर्ड के हिसाब से जो हमारा सब्स्टिट्यूशन था वो लगा दिया, फोर्थ के हिसाब से हाइड्रोजन भर दीजिए, काम खत्म। यहाँ पे देखिए चारों बॉन्ड पूरे हैं, इसको नहीं करना। यहाँ पे दो ही बॉन्ड बने हैं कार्बन के, तो दो हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए। यहाँ पे भी सारे बॉन्ड बन गए हैं चारों, दो इसके साथ, एक यहाँ एक यहाँ, चारों पूरे हैं, इसलिए यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं डालना। यहाँ पे देखिए दो ही बॉन्ड बना हुआ है तो इसलिए हाइड्रोजन डाल दीजिए। यहाँ पे एक बना है तो यानी कि तीन हाइड्रोजन डाल दीजिए, ठीक है। तो आप चाहते हो तो ऐसे हाइड्रोजन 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 लिख भी सकते हैं, जैसे मैंने वहाँ पे लिख के दिखाया था यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं रफ में, बाद में आप इसको फेयर कर सकते हैं। तो ये नाम हो गया थ्री ऑक्सो टू पेंटेनल का। आइए कुछ और examples लेते हैं, जैसे कि हमारा इथाइल थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोएट। अब ये ब्यूटेनोएट जो है, एट लगा हुआ है और यहाँ इथाइल लिखा हुआ है, इसका मतलब कि ये क्या है, एक एस्टर है, ठीक। तो एस्टर का नाम मतलब कि एसिड से बना हुआ एस्टर होगा। तो सिंपल ब्यूटेनेट यानी कि चार कार्बन की ही बात हो रही है, तो चार कार्बन हम लोग पहले लगा लें, एक, ये हमारा दूसरा, ये हमारा तीसरा और ये हमारा चौथा कार्बन, चार कार्बन की बात हो गई। और प्रिंसिपल कार्बन, अब इनकी नंबरिंग भी हम लोग कहीं से भी कर सकते हैं, हमने आज इस बार इधर से कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर, कहीं से भी कर सकते हैं आप, चार कार्बन की चेन हो गई। अब ब्यूटेनो एट लिखा हुआ है, एट का मतलब हो गया कि ये हमारा एसिड ग्रुप रहा होगा, जिसमें क्या आ गया, सी ओ ओ एच में से एच को रिप्लेस करना है या ओ एच को रिप्लेस करके आर ग्रुप लगाते हैं। वो आर क्या कौन सा है, इथाइल लिखा हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पर C H two C H three, यानी कि ये हमारा प्रिंसिपल नाम कंप्लीट हो गया। नाउ तीसरे नंबर पे हाइड्रोक्सी लिखा हुआ है, तो तीसरे नंबर पे हाइड्रोक्सी लगा दीजिए। नाउ चौथे स्टेप के हिसाब से सब जगह पे हाइड्रोजन बढ़ते चले आइए। यहाँ पे एक बॉन्ड ही बना हुआ है, यानी तीन हाइड्रोजन की आवश्यकता है। यहाँ पे देखिए तीन बॉन्ड बन चुके हैं, एक की जरूरत है तो यहाँ पे एक डाल दीजिए। यहाँ पे दो बॉन्ड बने यानी कि दो हाइड्रोजन की आवश्यकता है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन डाल दीजिए, बाकी तो पहले से ही कम रखा, यानी कि ये इथाइल थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटोनेट का नाम कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट ये क्या था, एस्टर था। नेक्स्ट अब अगले अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं, that is three methoxy pentanoyl chloride. Pentanoyl chloride यानी एसिड क्लोराइड की बात हो रही है और पेंट लिखा हुआ है, तो पहले स्टेप के हिसाब से यहाँ पर हम लोग पहला काम क्या करें कि चुपचाप पांच जो हैं कार्बन की चेन बना डालें, तीन चार और ये पांच। अब इसमें भी हम कहीं से भी नंबरिंग कर सकते हैं, हमने इधर से ही कर ली इस बार, one two three four and five. और इसके बाद हमने देखा कि पेंटेनॉइल क्लोराइड लिखा हुआ है, यानी कि एसिड में से OH हटा करके Cl आ जाएगा, तो क्या बन गया, पेंटेनॉइल क्लोराइड का नाम हो गया। यहां तक का काम हो गया। नेक्स्ट तीसरे नंबर पे यानी तीसरे कार्बन पे मेथॉक्सी लिखा, मेथॉक्सी मतलब कि O और सी एच थ्री, मेथ और ऑक्सी, ऑक्सीजन के साथ मिथाइल ग्रुप, तो मेथॉक्सी हो गया। ना फिर हाइड्रोजन भर दीजिए चौथे स्टेप में, यहाँ पे तीन चाहिए होगा, यहाँ पे दो चाहिए होगा, यहाँ पे एक चाहिए होगा, यहाँ पे कितना चाहिए, दो चाहिए, और यहाँ पे तो कंप्लीट है। तो ये फिर से आपके सामने स्ट्रक्चर फॉर्मूला आ गया, that is three methoxy pentanoyl chloride. Now अब अगला जो है हमारा एग्जाम्पल, मैंने कई सारे एग्जाम्पल जानबूझ करके लिए हैं ताकि आपको हर तरीके का ऐसा ना हो कि हम आसान एग्जाम्पल लेकर के चलें, हमने कई सारे एग्जाम्पल लिए। अब हम लोग ले रहे हैं four hexene three one. Three one, one मतलब कीटोन की बात हो रही है, तीसरे नंबर पे कीटोन लगा हुआ है और हेक्स मतलब छः कार्बन की चेन है। ये हमें देखते हुए छः कार्बन की चेन पहले बना लेते हैं, one two three four five and six, six carbon की चेन बन गई। ये कह रहा है तीसरे नंबर पे ओन लगा हुआ है, यानी आपने कहीं से भी नंबरिंग कर सकते हैं, हम इधर से कर ले रहे हैं इस बार one two three four five and six. और आप देख रहे हो तीसरे नंबर पे कीटोन ग्रुप लगाना है, यानी कि सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये कीटोन कंप्लीट हो गया, यानी कि हमारा आ, क्या नाम है पेरेंट नेम में इसके हिसाब से थ्री ओन बन गया। लेकिन यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, it is hex ene, ene E N E लगा कर, ई हटा करके ओन लिखा हुआ है, कहने का मतलब यहाँ पे डबल बॉन्ड है। कौन से नंबर पे, चौथे नंबर पे बता रहा है, तो यानी कि चौथे और पांचवें कार्बन के बीच में हमको क्या लगा देना है, डबल बॉन्ड लगा देना है। चौथे और तीसरे के बीच में क्यों नहीं लगाएंगे, अगर थ्री हेक्सीन लिखा होता तब हम लोग यहाँ लगा पाते, लेकिन वो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे तो चार बॉन्ड पहले से बने हुए हैं, तो डबल बॉन्ड कहाँ जाएगा, चौथे कार्बन का मतलब है चौथे और पांचवें कार्बन के बीच में। बाकी अब हाइड्रोजन भर दीजिए, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं पहले पे सिर्फ एक बॉन्ड बना है, इसका मतलब तीन हाइड्रोजन की जरूरत है। यहाँ पे दो बॉन्ड बने हुए हैं, एक और दो, इसलिए दो हाइड्रोजन की जरूरत है यहाँ पे। यहाँ पर एक भी जरूरत नहीं है क्योंकि चार, दो बॉन्ड इस पे बना है, एक यहाँ बना है, एक यहाँ, चारों कंप्लीट है इसके। इसको देखिए यहाँ पर एक दो इसके साथ बना है, एक यहाँ पे, यानी एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है यहाँ पे, तो एक सी एच यहाँ पे डाल दीजिए। और यहाँ पर भी इसी तरीके से एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है और यहाँ पर तीन हाइड्रोजन की आवश्यकता है, तो ये बन गया that is four hexene three one आपके सामने स्ट्रक्चर कंप्लीट है। मेरी राइटिंग खराब है, आप लोग अच्छे से बनाइएगा, ठीक। तो नेक्स्ट आखिरी एग्जाम्पल आज का जो है, it is six cyano three oxo four heptanal. Heptanal, hept मतलब कि सात कार्बन की बात हो रही है, तो सात कार्बन का चेन बना डालिए पहले फटाफट, one two three, this is four five six and seven, seven carbon की चेन हमने फटाफट बना डाली। अब इस सात कार्बन के हिसाब से कह रहा है हेप्टेनल, हेप्टेनल का यहाँ पर भी देखिएगा हेप्ट ईन एल, यानी कि ए एन एल नहीं लिखा हुआ है, ई लिखा, यानी कि यहाँ पर भी डबल बॉन्ड की बात हो रही है। कहाँ पे, चौथे कार्बन के ऊपर। तो हम लोग पहले नंबरिंग कर लें, इस बार हम नंबरिंग इधर से कर लेते हैं, one two three four five six seven. नाम ये केवल डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को पहचानना जरूरी है। ई एन ई हटा करके ई, ई सॉरी ई हटा करके उसमें से ए एल लगाया है, इसीलिए यहाँ पे डबल बॉन्ड है। और कौन से नंबर पे, चौथे नंबर पे, तो चौथे नंबर पे हमको डबल बॉन्ड लगाना है। याद रखिएगा चौथे और तीसरे के बीच में मत लगाइएगा, चौथे और पांचवें के बीच में लगाएंगे, ठीक है। नाउ अल लिखा हुआ है मतलब कि क्या है, पहले कार्बन के ऊपर, क्योंकि ये हमेशा एल्डिहाइड ग्रुप लगा हुआ है, अल मतलब एल्डिहाइड ग्रुप, तो पहले ही कार्बन पे होगा, तो पहले कार्बन पे हमने एल्डिहाइड लगा लिया। नाउ अब देखिए तीसरे नंबर पे ऑक्सो लिखा हुआ है, तो फिर से यहाँ पे ऑक्सो हो जाएगा, ठीक है, डबल बॉन्ड हो यानी कीटोन ग्रुप। और सिक्स नंबर पे हमको क्या दिखना है, साइनो यानी कि सी एन। अब फिर हाइड्रोजन लगाते चले जाइए। यहाँ पे देखिए इस कार्बन पे एक बॉन्ड बना है यानी कि तीन हाइड्रोजन चाहिए, यहाँ पे तीन बॉन्ड बने यानी कि एक हाइड्रोजन की कमी है, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन की कमी है, यहाँ पे भी एक हाइड्रोजन की कमी है, यहाँ पर एक भी हाइड्रोजन की कमी नहीं है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन की कमी है और इस पे तो कंप्लीट था। तो इसके साथ ही साथ ये स्ट्रक्चर जो है वो भी कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से ढेर सारे एग्जाम्पल्स के आप कोई भी एग्जाम्पल, कोई भी नाम लिख करके उसको स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर सकते हैं और स्ट्रक्चर को तो नाम में कन्वर्ट करना मैंने आपको बताया ही था। ये प्रैक्टिस इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई बार एग्जाम में नाम दे दिया जाता है और स्ट्रक्चर लिखने के लिए पूछा जाता है, तो आप इस तरीके से चार स्टेप्स में उस, उन नाम से स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और ये इस प्रूफ, इस बात का प्रूफ भी है कि जो है जितने भी IUPAC नाम होते हैं वो स्ट्रक्चर से ही बनाए जाते हैं, यानी स्ट्रक्चर्स पे ही बेस होते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। ये आपके सिलेबस में लिखा हुआ नहीं है लेकिन एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है इसके ऊपर एक्सरसाइज। तो स्टेप्स तो याद करने की ज़रूरत नहीं है, स्टेप्स को समझने की ज़रूरत है और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो मुझे लगता है आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसका PDF link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।